नमस्ते मैं विध्याल्य का खेल कप्तान मयंग कमबोच आज की प्राता कालीन प्रातना सभा में आप सभी का स्वागत करता हूँ आज फरविरी माहा की एक तारीक दिन मंगलवार है सबसे पहले मैं आज के पंचांग की जानकारी के लिए मैं हमारे संस्कृत अध्यापक आचारे सुनील दद गौतम जी से निवेदन करता हूँ नमस्ते सर नमस्ते आज के पंचांग के अनुसार विक्रमी संवद 2078 शक्संवद 1943 आज माग महा के कृष्ण पक्ष की अमवस्य तिति है मंगलवार को होने के कारण इसे हम भूमवती अमवस्य के नाम से जानते हैं आज का नक्षत्र श्रवन आज का योग व्यतिपात है प्रविष्टे के दिबात करें तो आज माग महा के 19 प्रविष्टे घटित हो रहे हैं मुस्लिम महा जमत उलसानी की आज 28 तारीक है धन्यवाद धन्यवाद सर अब समय है आज के प्रातकालीन प्रातना का तो आईए मिलकर प्रातना करते हैं मंगलवार के दिन हम गायत्री मंत्र विधाल्य के ध्यवाक्य सहित हनुमान चाली सा एवं राष्टगान का उच्चारन करते हैं आप सभी से निवेदन हैं कि आप अपना सिर्ध धक ले All classes, be ready for गायत्री मंत्र इवेद भुवस्वः तत्स्वितुर्वलेण्यम् भर्गो देवस्यदी मही दियो योनाः प्रचो नया ओम भूर्गुमस्वा तच्सवितुल्वरेन्यम भर्गो देवस्यदी मही दियो योनाः प्रचो नया ओम भूबस्वाह तत्सवितुल्वरेन्यम भर्गुमस्वा तत्सवितुल्वरेन्यम् हर गोदे बस्यदी मही धियो यो नहां प्रचोधया धियो यो नहां प्रचोधया झाल्ष भेल प्रचोधया। ¶क्षा के लेखा के बस्यदी मनें प्रचोध। श्री गुरु चर्ण सरोज रज निज मनु मुकुरु सुधारी बर्नव रगुवर विमल जसु जो दाय कुफल चारी बुद्धी हीन तनु जानी के सुमीरो पवन कुमार बल बुद्धी विद्यादे हुमोही हर हुं कलेश विकार जय हनुमान ज्यान गुण सागर जय कपी सति हुलोक उजागर नाम दूत अतुलित बल धामा अंजनी कोत्र पवन सुत नामा महाबीर बिकरंपज रंगी कुमति निवार सुमति के संगी कंचन परन पिराज सुवेसा कानन कुंडल कुंचित केसा हाथ वज्र अर घजाविराजे कांधे मूंज जने उसाजे शंकर सुन के सरी नंदन तेज प्रताप महा जग वन्दन विध्यावान गुणी अतिचातुर राम काज करिबेको आतुर प्रभुचरित्र सुनिबेको रसिया राम लखन सीता मन वसिया सुक्ष्म रूप धरी सिहं ही दिखावा विकट रूप धरी लंक जरावा पीम रूप धरी असुर सहारे राम चंदर के काज सवारे लाए संजीवन लखन जियाए शीर गुवीर हरशी उरलाए तकुपति की नी बहुत बढ़ाई तुम मम प्रिय भरत हिसम भाई सहस बनन तुम रोज अस गावे अस कहीं शीपति कंठ लगावे सन कादिक ब्रह्मा दिमुनीसा नारद सारद सहित अहीसा जम तुवेर दिकपाल जहाते कभी कोविद कही सके कहाते तुम उपकार सुग्री वह कीना राम मिलाय राजपद दीना तुम रो मंत्र विभीशन माना लंके स्वर भय सब जग जाना जुग सहस्र जोजन पर भानू लीलय ताही मदूर पल जानू प्रभो मुत्री का मिली मुख माही जल दिलांगी गए अचरजनाही दुरगम काज जगत के जेते सुगम अनुग्रह तुम रेतेते नाम दुवारे तुम रखवारे गोत न आज्या बिनू पैसारे सब सुक लहे तुम्हारी शरणा तुम रखशक काहू को डरना आपन तेज समहारो आपे तीनों लोक हांक ते कापे गूत पिसाच निकट नहीं आवे महावीर जब नाम सुनावे नासे रोग हरे सब पीरा जपत निरंतर हनुमत वीरा संकट ते हनुमान छुडावे मन क्रम वचन ध्यान जोलावे सब पर राम तपस्वी राजा तिन के काज सकल तुम साजा और मनो रथ जो कोई लावे सोई अमित जीवन फल पावे चारो जुग पर ताप तुम्हारा है पर सिध्ध जगत उज्यारा सादु संत के तुम रखवारे असुर निकंदन राम दुलारे अश्ट सिधिन वनिदि के दाथा अस्वर दीन जान की माता राम रसायन तुम्हरे पासा सदार हो रगुपति के दासा तुम्हरे भजन राम को पावे जनम जनम के दुख विसरावे संत काल रगवर पुर जाई जहां जनम हर भगत कहाई और देवता चित न धरई हनुमत से सरव सुख करई संकट कटे मिटे सब पीरा जो सुमिरे हनुमत वलवीरा जै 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 हनुमान गुसाई प्रिपा करहु गुरुदेव किनाई जो सत बार पाठ कर कोई छूट ही बंदी महा सुख होई जो यह पड़ हनुमान चलीसा होई सिद्ध साखी गौरीसा तुलसी दास सदा हरी चेरा कीजे नात हिदय महडेरा अवन तन संकट हरन मंगल मूरति रूप रामलकन सीता सहित इदय बस हुसुर भूप अस्तो मा सद गमया तंसो मा जो तिर गमया मृत्योर मा अमृतम गमया ओम शांती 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 ओम Be ready for National Anthem जनगन मन अधिनायक जयहे भारत भाग्य विधाता पंजाब सिंध गुजरात मराथा राविड उठकल वंगा बिंध्य हिमाचल यमुना गंगा उचल जलधितरंगा तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशिष मागे गाहे तव जयताथा जनगन मंगल दायक जयहे भारत भाग्य विधाता जयहे जयहे जय है जय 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 है भारत माता की जय भारत माता की जय वन्दे मातरम प्राता कालीन प्रातना के बाद अब समय है श्रीमत भगवत गीता के अठ्रा अधाय के पहले छे अधर्श लोगों को सुनने का आप स्क्रीन पर देखते हुए साथ साथ उच्चारन करेंगे धरम्क्षेत्रे कुरुक्षेत्रे सम्वेतायु योच्चवह मामकाः पांडवाश्चैव किम्मकुर्वत संजय कर्मन्ने वाधिकारस्ते माफले शूकदाचन माकरंफलहे तुर्भूर माते संगोच्वकर्मनी कर्मन्ने वहिसंसिद्धी मास्थिताजनकादयह लोकसंग्रह मेवापी संपर्ष्यंकर्तुमर्हसी एवं ज्यात्वा कृतं कर्म पूर्वै रपिमु मुक्षुभी कुरू कर्मै वतस्मात्वं पूर्वै पूर्वतरंकृतं ब्रह्मन्याधाय कर्माणी संगं त्यक्त्वा करोतियह लिप्यतेन सपापेन पद्मपत्र मिवांभसा आत्मो पम्यन सर्वत्र समंपश्यत योर्जुन सुखम वाय दिवा दुखम सयोगी परमो मत अब समय है प्रसंग को सुनने का इसके लिए हमारे साथ है ग्यारवी कक्षा के चात्र राहुल की अभिभावक शीमती किरन देवी नमस्ते मैं नमस्ति अदर्ड में प्रधानाचारे जी उप्रधानाचारे जी अध्यापगर्ण अभिवावगर्ण एवं प्यारे बच्चों मेरे नम कीरन देवी है मैं कक्षा ग्यारवी की छात्र राहुल की अभिवावग हूँ मैं आपको एक कहानी सुनानी जाए रही हूँ जिसका शीशक है पत्थर काटने वाला एक समय की बात है किसी एक पत्थर तोड़ने वाला रहता था सारा दिन वह बहुत महनद से पत्थर तोड़ा था उसके हाँट बहुत सक्त थे और कपड़ी भी बहुत मैले थे एक दिन वह एक बड़े पत्थर पर काम करने लगा उसका काम असान नहीं था क्योंकि उस दिन गर्मी भी भ tid कुछ घंटे पत्थर तोड़ने का काम करने के बाद वह चाया में बैठ गया कुछ समय के बाद उसे किसी की आने की आवास सुनाई दी उटती हुए उसने लोगों को लोगों का एक लंबा काफिला देखा उस काफिले में कई साने और सेवग थे और काफिले के बीच एक पालक को कुछ ताकत वर लोगों ने उठा रखा था मैं कितना खुश होता अगर मैं एक पत्थर तोड़ने वाला ने ना होकर राजा होता पत्थर तोड़ने वाला राजा को देख कर सोचने लगा जैसे ही उसके मूँ से ये शब निकले तब ही एक अद्बुत बात हो गई पत्थर तोड़ने वाले ने देखा कि उसने देशम के कपड़े पहने हुए थे और वह चमकते हुए जेवराज से सजा हुआ था उसके हाथ कोमर थे और वह एक अराम दायक पालकी में बैठा हुआ था वह काफिला आगे बढ़ा तब सूरज की गर्मी भी बढ़ गई थी जैसे ही दो पहर हुई सूरज की गर्मी और बैठ गई जिससे राजा और भी जादा बैचैन हो गए मैं शक्तिशाली हूँ लेकिन सूरज तो और भी जादा शक्तिशाली है मुझे राजा होने की बज़ जाए सूरज होना चाहिए पत्थर टूने वाला सोचने लगा इतना सोसते ही एक ही बार में वह सूरज बन गया और धरती पर अपनी चमक भी खेडने लगा वह बड़े जोरदार ढंक से चमकने लगा उसने अपनी किरनों से खेतों को जला दिया लेकिन वह कितना भी तेश क्यों ना चमकता हो वह बादलों के पार नहीं देख सकता था यह तो पक्की बात है कि बादल सुरे से ज़्यादा मजबूत और ताकवतवर है पत्थर तोड़ने वाला बोला बलकि मुझे तो बादल होना चाहिए अचानक उसने देखा कि वह रूप बदल कर काला घ्रना बादल हो गया था उसने खेतों पर खूब आरिश की जिससे बारसी आ गई सब पेड और घर पानी में बह गई लेकिन उस चटान को कुछ नहीं हुआ जिससे एक बार उसने तब तोड़ा था जब वह एक पत्थर तोड़ने वाला था वह चटान मुझसे जारत अकतवर क्यों है बादल बने हुए पत्थर तोड़ने वाले ने कहा कि अबल एक पत्थर तोड़ने वाला ही अपने योगता से एक चटान को तोड़ सकता है कितना ही अच्छा होगा अगर मैं फिर से एक पत्थर तोड़ने वाला बन जाँ जैसे ही उसने ये शब्द कहें उसने अपने आपको एक पत्थर पर बैठे हुए पाया उसके हाथ सक्त थे उसने अपने और जार उठाए और खुशी खुशी उस चटान पर काम करने लगा इस कहाने से हमें ये शिक्षा मिलती है मनुष्य उसको हर हाल में खुश रहना चाहिए धन्यवाद धन्यवाद मैम अब समय है आज के सुविचार को जानने का इसके लिए हमारे साथ हैं पांच्वी कख्षा की चात्र सिधी शरमा नमस्ते सिधी नमस्ते मेरा नाम सिधी शरमा है मैं कक्षा पांचवी की चात्र हूँ आज का सुविचार है उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक लक्षय की प्राप्ति ना हो जाए मैं अपना सुविचार दोहराती हूँ उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक लक्षय की प्राप्ति ना हो जाए धन्यवाद आपका दिन मंगल में हो धन्यवाद सिद्धी अब समय है जनम दिवस वाले चात्रों को जनम दिवस की शुब कामनाई देने का आज शोरे शर्मा सात्वी और सिम्रन कोर पांचवी ब का जनम दिन है तो आईए मिलकर जनम दिवस वाले चात्रों को जनम दिवस के गाये जाने वाले गीत गाकर शुब कामनाई देते हैं तुम को है जीवन में बढ़ते ही जाना तुम हो सुन्दर बूद उसके नाम की तुम हो सुन्दर बूद उसके नाम की आप सबी का शुब कामनाई देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आज की प्राता कालीन प्रातना सब्भा में इतना ही नमस्ते